Hello friends, welcome to Mukti software. आज हम Mukti Software में सीखेंगे कि हम अपने सॉफ्टवेयर के Folders को Guardian antivirus में कैसे एक्सक्लूड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें अपने Guardian antivirus को ओपन करना है। यहाँ पे हम आएंगे अपनी टोटल रैंसमवेयर प्रोटेक्शन में। यहाँ पे आने के बाद हम आएंगे एक्सक्लूड फाइल्स एंड फोल्डर में। यहाँ पे आने के बाद हम ऐड बटन पे क्लिक करेंगे। ऐड बटन के क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे फोल्डर आइकन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें वो फोल्डर बताना है जिस फोल्डर को हम Guardian antivirus में एक्सक्लूड करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे सबसे पहले अपने सी ड्राइव में OMG folder को एक्सक्लूड करेंगे और ये इंक्लूड सब फोल्डर को टिक कर देंगे। इसे ओके करने के बाद ये सारी ऑप्शंस को हम टिक करेंगे और ओके करेंगे। इसी तरह से हमें एक और फोल्डर जो कि सी ड्राइव में KPCMS है उसे एक्सक्लूड करना है। उसी तरह से इसे एक्सक्लूड करने के बाद हमें सॉफ्टवेयर के मेन फोल्डर को भी एक्सक्लूड कर देना है। जैसे मेरा सॉफ्टवेयर डी ड्राइव में है तो हम डी ड्राइव में उस सॉफ्टवेयर के मेन फोल्डर को सिलेक्ट करके एक्सक्लूड कर देंगे। एक्सक्लूड करने के बाद हम इसे सेव चेंजेस करेंगे। तो इस तरह से हम Guardian antivirus में अपने Folders को एक्सक्लूड कर सकते हैं। Thank you.